हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका Part 9 वीडियो है इस चैप्टर का। Part 9 वीडियो में प्रश्नावली 2B पे है। कह रहा है क्वेश्चन सिद्ध कीजिए। पिछले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 तक देख लिए थे, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 से देखेंगे। यहाँ देखिए ये दोनों के दोनों साइन इनवर्स में दिया और जो प्रूव करना है वह टेन इनवर्स में है। तो या तो शुरू में इन दोनों को टेन इनवर्स में कन्वर्ट करके tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगा दो, या इस एल एच एस को ले लो और sine inverse x plus sine inverse y का फॉर्मूला लगा देंगे और लास्ट में जो आएगा आपका साइन इनवर्स में उसको टेन में कन्वर्ट कर देंगे। चलिए तो यही काम हम लोग करते हैं, ये इजी मुझे लग रहा है। Sine inverse eight by seventeen plus में है आपका sine inverse sine inverse three by five. तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं साइन इनवर्स एक्स प्लस में sine inverse y equal to क्या होता है, साइन इनवर्स ब्रैकेट के अंदर x root under one minus y square plus y root under one minus x square, ये आपका फॉर्मूला था। तो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ हो जाएगा sine inverse eight by seventeen root under one minus three by five का होल स्क्वायर प्लस वाई का value three by five root under one minus eight by seventeen का होल स्क्वायर। ठीक है, चलिए अब यहाँ सॉल्व करते हैं। Sine inverse eight by seventeen root के अंदर one minus nine by twenty five plus three by five root under one minus यहाँ पे क्या हो जाएगा एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर और सेवनटीन का स्क्वायर टू एटी नाइन। ठीक है, चलिए आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर क्या हो जाएगा sine inverse eight by seventeen फिर ब्रैकेट के अंदर एलसीएम लेंगे ट्वेंटी फाइव हो जाएगा twenty five minus nine plus three by five root under two eighty nine और ऊपर हो जाएगा टू एटी नाइन माइनस का सिक्सटी फोर। आगे सॉल्व करते हैं। Sine inverse eight by seventeen यहाँ कितना आ जाएगा ऊपर घटेगा तो, तो घटेगा तो सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव, तो सिक्सटीन आपका फोर का स्क्वायर है और ये फाइव का हो जाएगा प्लस थ्री बाई फाइव, यहाँ घटाएंगे तो आ जाएगा आपका कितना टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, तो दो सौ पच्चीस कितना का स्क्वायर होता है पंद्रह का, और ये आपका सत्रह का है, यही ना होगा जी। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। तो हम लोग काटते नहीं है, ऊपर ऊपर गुना नीचे नीचे गुना कर लेते हैं। तो साइन इनवर्स कितना हो जाएगा आठ चौका बत्तीस और सत्रह पंजे पचासी प्लस यहाँ पे भी हो जाएगा पंद्रह में तीन से गुना करेंगे तो पैंतालीस और आपका क्या हो जाएगा सत्रह में पाँच से गुना करेंगे पचासी आ जाएगा। ठीक है, चलिए एलसीएम लेकर जोड़ लेंगे तो यहाँ से हो जाएगा साइन इनवर्स, जोड़ेंगे तो कितना होगा seventy seven by eighty five. तो हमें इसे क्या करना है, हमें कन्वर्ट करना है टेन इनवर्स में। ठीक है, तो यहाँ पर मैं एक राइट एंगल ले लूंगा अब देखो अगर मैं इसे एंगल लेता हूँ तो ये आपका P हो जाएगा और ये आपका H हो जाएगा। इसको निकालेंगे तो हमारा 36 आ जाएगा, निकाल के आप देख सकते हो। तो इसे टेन में कन्वर्ट करोगे तो टेन इनवर्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे P by B, P by B। तो यही ना हमें आर एच एस में प्रूफ करके दिखा रहा था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, 11 का एल एच एस ले लेते हैं। दिया हुआ है cos inverse four by five plus में tan inverse three by five. हमें प्रूव करना है tan inverse twenty seven by eleven के इक्वल होगा। तो ये टेन इनवर्स में है ही, तो इसको भी टेन इनवर्स में कन्वर्ट करके और दोनों में tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगा देते हैं। तो आप अगर यहाँ पे कोई राइट एंगल ट्रायंगल लेते हो तो ये कॉस में अगर बात करें तो बेस बाई हाइपोटेनस होता है, तो ये आपका परपेंडिकुलर थ्री आ जाएगा। आप निकालोगे तो हाइपोटेन रूट ना हाइपोटेनस का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं टेन इनवर्स ये क्या हो जाएगा पी बाई बी यानी थ्री बाई फोर हो जाएगा, और प्लस में है आपका tan inverse three by five. अब यहाँ टेन इनवर्स एक्स और प्लस टेन इनवर्स वाई का फॉर्मूला लगाते हैं। तो हम लोग फॉर्मूला तो जानते ही हैं, tan inverse x plus tan inverse y equal to में tan inverse x plus y by में वन माइनस एक्स वाई, यही ना होता है। तो चलिए अब यहाँ पे फॉर्मूला लगाओगे तो हो जाएगा tan inverse three by four plus में थ्री बाई फाइव बाई में one minus three by four into में थ्री बाई फाइव। चलिए अब इसे सॉल्व करते हैं यहाँ पर, तो हो जाएगा टेन इनवर्स, ऊपर एलसीएम लोगे ट्वेंटी, इसमें से डिवाइड करेंगे फाइव, फाइव जाके थ्री में इंटू करेगा फिफ्टीन, इसमें से डिवाइड करेंगे फोर, फोर जाके थ्री में इंटू करेगा ट्वेल्व, और बाई में नीचे एलसीएम होगा आपका ट्वेंटी, ट्वेंटी माइनस नाइन, ठीक है, बीस माइनस नौ, चलिए तीन तीन नौ हो जाएगा यहाँ पे, ये आपका कट जाएगा। तो यहाँ से हो जाएगा टेन इनवर्स, ऊपर इन दोनों को जोड़ेंगे तो सत्ताईस हो जाएगा और नीचे घटाएंगे तो ग्यारह। तो यही ना आपके आर एच एस में था टेन इनवर्स सत्ताईस बटा ग्यारह, यही ना था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, ट्वेल्व के एक नंबर में देखिए इसका एल एच एस लेते हैं। हमारे पास दिया हुआ है कॉट इनवर्स, यहाँ root under one plus sine x plus root under one minus sine x, ठीक है, और नीचे आपका क्या है root under one plus sine x minus root under one minus sine x. इसको हमें किसे इक्वल प्रूव करना है, एक्स बाई टू के, ठीक है, और एक्स किससे बिलोंग कर रहा है, जीरो से पाई बाई फोर के बीच, यानी कि ये सेटिस्फाई करे इसके लिए यह दिया हुआ है। चलो अब देखो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं, वन प्लस साइन एक्स का होता है, क्या होता है फॉर्मूला इसका, तो इसका होता है cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर, और वन माइनस साइन एक्स का होता है cos x by two minus sine x by two का होल स्क्वायर। ठीक है, यहाँ पे हम फॉर्मूले को पुट करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा कॉट इनवर्स, ऊपर देखो root under cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर प्लस यहाँ रखेंगे तो cos x by two minus sine x by two का होल स्क्वायर, और फिर आपका नीचे उसी तरह से हम लोग नीचे भी रखेंगे root under cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर माइनस यहां भी cos x by two minus sine x by two का होल स्क्वायर। तो स्क्वायर से रूट सब जगह हट जाएगा, कॉट इनवर्स यहाँ स्क्वायर से रूट हट जाएगा, ऊपर क्या बचेगा आपका cos x by two plus sine x by two plus यहाँ पे क्या बचेगा cos x by two minus sine x by two. Square से रूट हट गए, यहाँ भी हट गया ये, यहाँ भी ये हट गया, यहाँ भी ये हट गया और यहाँ भी ये हट गया। चलिए तो यहाँ से क्या बचेगा नीचे अब cos x by two plus का sine x by two minus cos x by two, और चूंकि यहाँ माइनस है तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा साइन एक्स बाई टू। तो यहाँ देखो साइन एक्स से साइन एक्स बाई टू, यहाँ कॉस एक्स बाई टू से कॉस एक्स बाई टू कट जाएंगे। अब आगे देखो कॉट इनवर्स ऊपर क्या हो जाएगा आपका two cos x by two और नीचे हो जाएगा two sine x by two, two से टू यहाँ काट देंगे, कॉट इनवर्स यहाँ पे हो जाएगा कॉट साइन बट कॉस बट्टा साइन कॉट हो जाएगा x by two, cot inverse से कॉट हट जाएगा आपका एक्स बाई टू आ जाएगा। तो यही ना था आपके आरएचएस में, यही ना प्रूव करके हमें दिखाना था। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसके सेकंड नंबर में दिया हुआ है, एलएचएस ले लो, एक दिया है कॉस में और एक दिया है साइन में, और जो प्रूव करना है ना वो है टेन में। तो एक काम करो ना, दोनों को टेन में ही कन्वर्ट कर लो। यहां पर ठीक है, दोनों को टेन में ही कन्वर्ट करो। तो मैं इस कॉस वाले की बात करूंगा तो बेस ये हाइपोटेनस ये, तो ये आ जाएगा फोर परपेंडिकुलर। अगर मैं साइन वाले इसकी बात करूंगा तो परपेंडिकुलर ये और हाइपोटेनस ये, तो बेस आपका ट्वेल्व आ जाएगा। चलिए देखते हैं, तो इसका कन्वर्ट करेंगे टेन में तो फोर बाई थ्री हो जाएगा टेन इनवर्स, और इसको कन्वर्ट करेंगे तो ये tan inverse five by twelve हो जाएगा, पी बाई बी, यही ना हो जाएगा जी। अब यहाँ पे फॉर्मूला लगाते हैं tan inverse x plus tan inverse y का, तो क्या हो जाएगा यहाँ से tan inverse four by three plus में फाइव बाई ट्वेल्व, ठीक है, और फिर आपका हो जाएगा one minus four by three into में फाइव बाई ट्वेल्व। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलो क्या हो जाएगा यहां पर टेन इनवर्स, ऊपर एलसीएम लेते हैं थर्टी सिक्स होगा, इसमें से भाग करेंगे ट्वेल्व, ट्वेल्व जाके ऊपर इंटू करेगा फोर में तो फोर्टी एट, इसमें से डिवाइड करेंगे थ्री और थ्री जाके फाइव में इंटू करेगा फिफ्टीन, नीचे आपका एलसीएम होगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स माइनस का ट्वेंटी, ये दोनों कट जाएंगे तो यहाँ से आ जाएगा टेन इनवर्स, इन दोनों को ऐड करते हैं तो ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा आठ और पाँच तेरह का तीन एक चार एक पाँच सिक्सटी थ्री, और नीचे आपका घट के आ जाएगा सोलह। तो यही ना आपके आर एच एस में ही है tan inverse sixty three by sixteen, यही ना था। चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टीन नंबर। हमें कॉस इनवर्स एक्स को इसके इक्वल और इसके इक्वल दिखाना है, तो हम लोग इस वाले हिस्से को लेते हैं और इस वाले हिस्से को लेते हैं, दोनों को हम लोग कॉस इनवर्स ला के दिखाएंगे। Two sine inverse root under one minus x by two दिया है, तो हम लोग इसमें पुट कर देंगे एक्स के जगह कॉस थीटा, क्योंकि वन माइनस कॉस है तो वन माइनस कॉस एक्स तो मैंने बोला है ना कि साइन या कॉस पुट कर सकते हैं, लेकिन जो हमें प्रूव करना है वो कॉस में है, इसलिए हम लोग यहाँ पे कॉस पुट कर रहे हैं। तो एक्स बराबर कॉस थीटा, तो यहाँ से थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा कॉस इनवर्स एक्स। चलिए two sine inverse root under one minus cos theta और बटा में two, two sine inverse root under one minus cos theta होता है two sine square theta by two, इसका फॉर्मूला है वन माइनस कॉस थीटा का two sine square theta by two होता है, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। तो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे हो गया, ये टू से टू कट जाएगा, स्क्वायर से रूट हटा देंगे तो two sine inverse sine theta by two, तो साइन इनवर्स से साइन हट जाएगा, two into theta by two बचेगा, टू से टू कट जाएगा, थीटा बच गया, और थीटा किसके इक्वल है कॉस इनवर्स एक्स के इक्वल है। अब इसके बाद देखो लिखते हैं, अब अब हम लोग यह वाला हिस्सा लेते हैं, ये हम लोग कॉस इनवर्स एक्स दिखा दिए ना ये, अच्छा इसको लेते हैं हम two cos inverse root under one plus cos x by two, यहाँ पर भी यही रहने देते हैं, एक्स की जगह कॉस थीटा ही पुट करते हैं, ठीक है। तो हो जाएगा two cos inverse root under one plus cos theta बटा टू। तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं वन प्लस कॉस थीटा का क्या होता है, two cos square theta by two, यही लगा देंगे यहाँ पर two cos inverse root under, यहाँ पे क्या आ जाएगा two cos square theta by two by two, ये टू से टू कट जाएगा, स्क्वायर से रूट हट जाएगा, यहाँ हो जाएगा two cos inverse cos theta by two, cos theta by two, cos inverse से कॉस हटेगा तो two into theta by two, two से टू कट गया थीटा बच गया, और थीटा किसके बराबर है, कॉस इनवर्स एक्स के। देयरफॉर हम लोग लिख सकते हैं कि यहाँ से कॉस इनवर्स एक्स इक्वल हो जाएगा आपके two sine inverse root under one minus x by two, और ये इक्वल हो जाएगा two cos inverse root under one plus x by two के। हम लोग यहाँ पे ये लिख सकते हैं, समझ गए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, फोर्टीन का एल एच एस ले लो, हमें प्रूव करना है ना, तो एल एच एस ले लेते हैं नाइन पाई बाई एट माइनस का nine by four sine inverse one by three, हमें किसके इक्वल प्रूव करना है, nine by four sine inverse two root two by three. तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से कुछ कॉमन है क्या, नाइन बाई फोर कॉमन है, तो यहाँ बचेगा आपका पाई बाई टू माइनस का sine inverse one by three, ये ना बचेगा। अब देखिए हम लोग जानते हैं कि साइन इनवर्स एक्स प्लस में cos inverse x equal to होता है पाई बाई टू, तो इसी के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं ना कि cos inverse x equal to pi by two minus sine inverse x, ये ना हो जाएगा, ये इधर चला जाएगा माइनस का, तो यहाँ पे लिख सकते हैं नाइन बाई फोर, यहाँ देखो pi by two minus sine inverse x के फॉर्म में है, तो ये किसके इक्वल टू हो जाएगा, कॉस इनवर्स एक्स के ना, यानी कि cos inverse one by three, यही ना आ जाएगा, इसका cos inverse one by three हो जाएगा। अब ये कॉस में नहीं प्रूव करना, हमें इसे साइन में लाना है, तो इसे साइन में सिर्फ कन्वर्ट कर देंगे। आप एक राइट एंगल ट्रायंगल लेंगे, अब इसको एंगल लेंगे तो ये बेस और ये हाइपोटेनस, तो परपेंडिकुलर क्या आ जाएगा, टू रूट टू ही आएगा, रूट आठ आएगा, ये रूट आठ आएगा आपका होगा ना, रूट अंडर थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, हाइपोटेनस का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर, तो ये टू रूट टू आ जाएगा। जैसे लिख सकते हैं nine by four sine inverse P by H, यानी कि टू रूट टू बाई में थ्री, यही ना आपके आर एच एस में था और यही हमें प्रूव करके दिखाना था। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, टेन इनवर्स रूट एक्स को प्रूव करना है one by two cos inverse one minus x by में वन प्लस एक्स। तो हम लोग इसका आर एच एस लेते हैं, आर एच एस बड़ा है One by two cos inverse, आप एल एच एस से भी बना सकते हो, हम लोग आर एच एस से लेके बनाते हैं, वन माइनस एक्स बटा में वन प्लस एक्स। अच्छा यहाँ पे हम लोग एक काम करते हैं, one by two cos inverse, यहाँ पर मैं क्या कर देता हूँ, वन माइनस रूट एक्स का स्क्वायर कर देता हूँ और नीचे आपका वन प्लस रूट एक्स का स्क्वायर कर देता हूँ। ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैं फॉर्मूला जानता हूँ कि cos inverse one minus x square by में वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है टू टेन इनवर्स एक्स का। तो इसी के अकॉर्डिंग अगर मैं देखूं तो यहाँ एक्स की जगह रूट एक्स है, cos inverse one minus root under x square बटा में one plus root under x square. तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं वन बाई टू ऐसे ही रहेगा, ये किसका फॉर्मूला हो जाएगा, two tan inverse root x का। ये आपका टू से टू कट जाएगा, हमें जो प्रूव करना था टेन इनवर्स रूट एक्स वो आ गया, आपका एल एच एस आ गया। आप एल एच एस में भी ले सकते थे, एल एच एस को ले लेते टेन इनवर्स रूट एक्स, उसे भी बना सकते थे। हम लोग क्या करते हैं वन बाई टू से डिवाइड और टू से मल्टीप्लाई, ठीक है, दो से डिवाइड किया और दो से मल्टीप्लाई कर दिया। अब यहाँ टू टेन इनवर्स एक्स वाला ये फॉर्मूला पुट कर दो, तो यहाँ से हो जाएगा one by two cos inverse one minus root x का स्क्वायर और बटा में वन प्लस रूट एक्स का स्क्वायर। तो यहाँ स्क्वायर से रूट हट जाएगा, यही ना आपका आ जाएगा। तो हम लोग एल एच एस से भी बना सकते थे और आर एच एस से भी बन जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटीन नंबर। यहाँ पे दिया है sine inverse x plus sine inverse y equal to में पाई बाई टू, तो हमें प्रूव करना है यह। चलिए पहले वाले के लिए पहले करते हैं। हमारे पास दिया हुआ है कि sine inverse x plus sine inverse y जो है ना, यह पाई बाई टू के इक्वल है। तो हम लोग यहाँ sine inverse x plus sine inverse y का फॉर्मूला लगाते हैं। तो sine inverse x y plus sine inverse y का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, वो फॉर्मूला यहाँ पे लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ साइन इनवर्स एक्स और root under one minus y square plus y root under one minus x square और इक्वल टू में पाई बाई टू। तो ये साइन इनवर्स उधर ले जाएंगे तो x root under one minus y square plus y root under one minus x square equal to में हो जाएगा साइन पाई बाई टू। तो साइन नाइन्टी का वैल्यू तो वन होता है ना जी, तो एक्स इंटू में root under one minus y square और plus y root under one minus x square equal to में यहाँ वन आ जाएगा। यही ना हमें प्रूव करना था, हमने प्रूव करके दिखा दिया। अच्छा चलिए सेकंड नंबर के लिए, या फिर मैं इसको इरेज करके बनाता हूँ। चलिए अब इसका सेकंड नंबर देखिए। देखो यहाँ पे हमारे पास दिया हुआ है कि sine inverse x plus sine inverse y जो है ना इक्वल टू है पाई बाई टू के, ठीक है। तो हम इसे एक को इसको हम लोग क्या करते हैं, एक को कॉस में कन्वर्ट कर लेते हैं, दोनों में से किसी एक को। तो हम लोग यहाँ पे साइन इनवर्स एक्स प्लस में इसे लिख देते हैं कॉस इनवर्स, क्या हो जाएगा root under one minus y square equal to pi by two. तो हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं कि sine inverse x plus cos inverse x जो होता है पाई बाई टू के इक्वल होता है, पाई बाई टू के, यानी दोनों जगह यहाँ पे सेम एंगल हो तो उसका वैल्यू पाई बाई टू, अगर एक साइन एक कॉस में हो तो, तो एक साइन कॉस में है और यहाँ पे ये पाई बाई टू होने का मतलब यही ना हुआ, देयरफॉर x किसके इक्वल टू हो जाएगा root under one minus y square के। तो यहाँ से अगर मैं दोनों तरफ स्क्वायर करूंगा तो x square equal to one minus y square, तो यहाँ से वाई स्क्वायर इसको इधर ले जाते हैं, इसको इधर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर के, तो वाई का वैल्यू क्या आ जाएगा root under one minus x square, ऐसे हो जाएगा ना। और चूंकि हमारे पास है कि sine inverse x plus sine inverse y equal to pi by two, अब हम इस वाई की जगह ये भी तो रख सकते हैं ना, तो हमारा ये प्रूफ हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख सकते हैं therefore sine inverse x plus sine inverse y की जगह क्या आ जाएगा root under one minus x square equal to में पाई बाई टू, ये प्रूफ हो गया। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवनटीन नंबर, कह रहा है यदि sine inverse x plus sine inverse y plus sine inverse z equal to pi, तो सिद्ध कीजिए x root under one minus x square plus y root under one minus y square और plus z root under one minus z square जो है टू एक्स वाई जेड के इक्वल होगा। चलिए तो हम लोग देखते हैं यहाँ पर, हम लोग यहाँ लिख लेते हैं माना a plus b plus c equal to में पाई, यानी a किसके इक्वल हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स के, ये b साइन इनवर्स वाई के और c जो होगा साइन इनवर्स जेड के इक्वल हो जाएगा, है ना। देयरफॉर यहाँ लिख सकते हैं कि sine inverse x equal to में a, है ना, sine inverse y, sine inverse y equal to में लिख सकते हैं यहाँ पर आपका b और sine inverse z equal to लिख सकते हैं यहाँ पर c हो जाएगा। तो यहां से x का वैल्यू क्या आएगा साइन ए हो जाएगा, y का वैल्यू क्या हो जाएगा साइन बी हो जाएगा और z का वैल्यू क्या हो जाएगा साइन सी हो जाएगा, यही ना होगा। अच्छा अब देखिए एक हम लोग फॉर्मूला पढ़े हुए क्लास इलेवेंथ में, sine two A plus sine two B plus sine two C, यह किसके इक्वल होता है, तो यह होता है four sine A sine B sine C. मैंने आपको ये प्रूव करके भी दिखाया हुआ है, ठीक है, क्लास इलेवेंथ में ही। चलिए तो अब इसी के अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे, ये आपका एक फॉर्मूला हो गया। अब मैं क्या करता हूँ साइन टू ए का यहाँ फॉर्मूला लगा देता हूँ, तो क्या फॉर्मूला लगा two sine A cos A sine two B का क्या हो जाएगा two sine B cos B, इसका साइन टू सी का two sine C cos C equal to में four sine A sine B sine C. यहाँ से टू कॉमन कर लेते हैं और उधर ले जाते हैं डिवाइड में, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे sine A cos A plus sine B cos B और plus sine C cos C, और ये दो कॉमन होकर इधर डिवाइड में आ गया तो इधर टू ही ना बचेगा, टू साइन ए मैंने डायरेक्ट लिख दिया, एक स्टेप बचाया, साइन बी और साइन सी। हमने किया क्या, यहाँ से दो कॉमन करके उधर ले जाकर डिवाइड कर देते हैं, यहाँ पे two sine A sine B sine C बच गया। अब देखिए यहाँ पे ये जो हमारे पास एक्स वाई जेड के जो वैल्यू है वो साइन के ही फॉर्म में है, तो यहाँ जो कॉस है उन सबको साइन में कन्वर्ट कर देते हैं। तो साइन ए यहाँ कॉस ए के जगह क्या हो जाएगा, root under one minus sine square A plus sine B root under one minus sine square B plus sine C, अब यहाँ कॉस सी, सी के जगह root under one minus sine square C equal to में टू साइन ए साइन बी और साइन सी। अब देखिए हम लोग यहाँ पर साइन ए साइन बी और साइन सी का वैल्यू रख देते हैं, तो यहाँ ये हो जाएगा x root under one minus x square, sine B का वैल्यू है y root under one minus y square, sine C का value z root under one minus z square equal to में टू, यहाँ पे क्या जाएगा एक्स वाई जेड। यही ना हमें प्रूव करके दिखाना था, हमने प्रूव कर दिया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन नंबर, फलन को न्यूनतम रूप में लिखिए। अच्छा न्यूनतम रूप में लिखना है इसको सॉल्व करके, चलिए देखते हैं। हमारे पास दिया है tan inverse cos x minus sine x by में cos x plus sine x। तो देखो बाहर tan में है तो इसको भी tan में कन्वर्ट करेंगे, लिखेंगे कि अंश तथा हर में cos x से भाग देने पर, cos x से भाग देने पर, cos x से भाग देने पर, चलिए देखते हैं क्या हो जाएगा। Tan इनवर्स cos x बटा में cos x minus sine x बटा cos x और नीचे बटा में हो जाएगा cos x बटा में cos x प्लस में sin x बटा में cos x। ये cos x कट जाएगा वन, यहाँ भी वन, क्या हो जाएगा अब यहाँ पर tan inverse one minus tan x by में वन प्लस tan x। अच्छा हमें इसे फॉर्मूले पे सेट करने के लिए हम लोग फॉर्मूला एक जानते हैं, tan a माइनस का tan b बटा में one plus tan A into tan B। ये फॉर्मूला होता है किसका पता है, tan a माइनस बी का। तो इसी के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे सेट करेंगे। tan इनवर्स वन को हम लोग tan पाई बाई फोर लिख सकते हैं ना, माइनस का टेन एक्स बाई में वन प्लस, यहाँ कुछ नहीं है तो इंटू में यहाँ वन दे देते तो वन किसका फॉर्मूला हो जाएगा, टेन पाई बाई फोर का हो जाएगा ना वैल्यू, और इंटू टेन एक्स। हमने ऐसा क्यों किया ताकि ये फॉर्मूले इस पे सेट हो जाए, tan A minus tan B बटा one plus tan A tan B, यही ना हो रहा है। तो यहाँ से ये फॉर्मूला किसका हो जाएगा, टेन ए माइनस बी का, यानी यहाँ लिख सकते हैं tan inverse tan pi by four minus x, tan से टेन इनवर्स हट जाएगा, pi by four minus x न्यूनतम रूप में आ गया कि नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं। यदि साइन दिया हुआ है pi cos theta equal to cos pi sine theta, तो सिद्ध कीजिए कि थीटा का value one by two sine inverse three by four होगा। चलिए देखते हैं, हमारे पास दिया है sine pi cos theta equal to में कॉस पाई साइन थीटा, ठीक है। तो यहाँ साइन में है तो इधर भी हम लोग साइन में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो यहाँ लिख सकते हैं साइन पाई कॉस थीटा और इधर इस कॉस को लिख देते हैं sine sine pi by two plus minus pi sine theta, ऐसे लिख सकते हैं इन दोनों के लिए, प्लस में लिखो या माइनस में लिखो, यही ना वैल्यू होगा। चलिए अब देखते हैं आगे, यहाँ दोनों तरफ साइन हटा देंगे तो क्या बचेगा, pi cos theta equal to यहाँ हो जाएगा pi by two plus minus pi sine theta. अब ये प्लस माइनस के लिए कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि हम लोग फॉर्मूला पढ़े हैं कि sine pi by two plus theta का भी वैल्यू होता है कॉस थीटा, और sine pi by two minus theta का भी वैल्यू होता है कॉस थीटा, इसीलिए मैंने यहाँ प्लस माइनस दोनों ले लिया है, समझे ना। चलो अब देखो यहाँ पे पाई कॉमन करते हैं, इधर आपका पाई ऐसे ही रहेगा, पाई कॉस थीटा, और यहाँ से पाई कॉमन होगा तो one by two plus minus sine theta आएगा, यही ना आएगा। यहाँ पाई से पाई हम हटा देंगे, आपका बच गया cos theta equal to one by two plus minus sine theta. तो अब हम लोग देखो क्या करते हैं, हम लोग इसको इधर कर लेते हैं और इसको इधर कर लेते हैं, तो यहाँ से हो जाएगा माइनस का वन बाई टू और इधर हो जाएगा प्लस माइनस साइन थीटा और माइनस का कॉस थीटा, ठीक है। अब दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं, दोनों तरफ वर्ग करने पर, तो वर्ग करेंगे तो यहाँ हो जाएगा माइनस वन बाई टू का होल स्क्वायर और इधर हो जाएगा प्लस माइनस साइन थीटा और माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। चलिए आगे सॉल्व करते हैं, यहाँ हो जाएगा आपका वन बाई फोर, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा, तो यहाँ आएगा sine square theta plus minus sine two sine theta cos theta और प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा, समझे ना। चलो one by four equal to में sine square plus cos square इसका वन हो जाएगा और plus minus two sine theta cos theta.
ठीक है, चलिए अब देखिए मैं इसको इधर कर देता हूं और इसको इधर कर देता हूं, तो ये माइनस प्लस हो जाएगा और two sine theta cos theta formula हो जाएगा साइन टू थीटा का, और इसको इधर भेज देते हैं one minus one by four. चलिए तो यहां से minus plus sine theta sine two theta equal to क्या आ जाएगा, एलसीएम लेके घटाएंगे तो थ्री बाई फोर आएगा। तो यहां से हम लोग देख रहे हैं कि ये प्लस माइनस दोनों है, तो ये आप उधर भी साइन लगा सकते हैं या इधर भी छोड़ सकते हैं। तो यहाँ से हम लोग sine two theta equal to लिख सकते हैं plus minus three by four. तो ये साइन टू थीटा का वैल्यू है। तो यहाँ से हम लोग अगर अलग अलग यहाँ पे देखें तो sine two theta equal to हो जाएगा आपका प्लस का थ्री बाई फोर और एक sine two theta equal to हो सकता है माइनस का थ्री बाई फोर। तो यहाँ से टू थीटा इक्वल टू क्या आ जाएगा sine inverse three by four और ये चल जाएगा टू डिवाइड में, तो यहाँ से थीटा इक्वल टू हो जाएगा one by two sine inverse three by four. हमें यही ना प्रूफ करके दिखाना था। और यहाँ से सब सॉल्व करेंगे तो यहाँ से two theta equal to sine inverse minus का थ्री बाई फोर और थीटा इक्वल टू हो जाएगा one by two sine inverse minus का थ्री बाई फोर। ठीक है, तो दोनों पॉसिबल वैल्यू यहाँ हो सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को यहीं पे इन कर देते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपका भारती भवन, भारती भवन रविकांत सर, रविकांत सर। और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।